इस समय में घाट को पर के उस इलाके में मौझूद हो जहाँ पर C-90 टाइब का जो एरक्राफ था वो क्रेश हुआ है आप देख सकते हैं कि इधर पीछे जहाँ पर है वो एरक्राफ है जो ये क्रेश हुआ है ये एरक्राफ बारा सीटर का एरक्राफ था जिसके अंदर करीब जार पेसेंजर मौझूद थे और इसके अलावा पाइलेट और जो इंजिनियर थे वो मौझूद थे लेकिन जो आप देख सकते हैं यही नजदी की यह जो निर्माणा धीन यह जो इमारत है इसी इमारत के ठीक नीचे ये क्रेश हो करके गिरा हुआ है एरक्राफ ये एरक् शाचंग का कहना है कि यह इन्हों ने यू वाई एविएशन प्राइवेट लिमिटेड कमपणी थी उसको बेज दिया था और इस आखिरकार इस एयरक्राफ्ट में क्या खामी ऐसी हुई कि यह एयरक्राफ्ट क्रैश हो गया है आप देख सकते हैं कि यह निर्माना धिन जो इ अगर यह यह और यह नहीं है यह इन्हों करें फ़ेंगें उसके मौठ है उसके बाद एक यहां का रहागीर वो उसक चपेड में आ गया था और उसकी मौट हो गई उसके इसके लावा पाइले और 3ज्वत उनकी मौट हो गई है अब इस से घटना की जाच करायी है अब इजाच पे पता जले क्या होगा इससे हमारे साथ DCP साब है DCP साब क्या क्या ने इस बता दी गाट कोपर की हद में उत्रप्रजिस सरकार का ये वो था एयर क्राफ्ट जिससा बताते हैं कि क्योंकि इसके पीछे लोगो भी लगा है लोगो लगा है बट इस सीम एक गिवन ओवर तो सम अधर प्राइविट कंपनी अधर अभी जान चल रही है जैसा कि DCP साब यहां है उन्होंने बताया है कि जान चल रही है और अभी प्राथमी की पहली जो फर्स्ट प्राइमाफेसी है उसमें देखने भी पता चला है कि यह दुरगटना हुई है और पांच लोग की मौत हुई है बाकी लोगों को नजदी का जो राजावड़ी के साथ सुबोध मिश्टा एपे न्यूज मुंबाई